Navratri का त्योहार इस बार मिथिलापुर के लोगों पर इतनी बड़ी आफत लेकर आने वाला था, ये किसी को पता नहीं था। सड़कें सुनसान पड़ी थीं, मंदिर में भी कोई नहीं जाता था। सड़क पर तभी कोई आदमी नजर आता जब किसी घर से अर्थी निकलती और उस अर्थी में सिर्फ घर के लोग ही शामिल होते। ऐसा कोई दिन नहीं था जब किसी घर से लाश नहीं निकलती। हर घर से कोई ना कोई अर्थी हर दिन निकल ही रही थी, कभी बच्चे की, कभी बूढ़े की, कभी जवान की तो कभी औरत की।
राम नाम सत्य है। राम नाम सत्य है, सबका यही गत है।
सात बरस पाल पोस कर बेटे को इतना बड़ा किया और अब वो मुझे छोड़कर चला गया। हे दुर्गा माँ, ये कैसा प्रकोप है हम मिथिलापुर के लोगों पर। <laughs> कुछ अभागे तो ऐसे भी होते जिनकी लाश को कांधा देने के लिए चार लोग भी नहीं मिल रहे थे। ऐसा ही एक अभागा था सूरज चंद, जिसकी छोटी बेटी मीठी उसके मृत शरीर को खींचकर शमशान की ओर ले जा रही थी। बाबा भी चले गए, कल मैं भी चली जाऊंगी, पूरा गांव चला जाएगा तो फिर माता के मंदिर में पूजा आराधना कौन करेगा। <laughs> ये कहानी 200 साल पहले की है। मिथिलापुर गांव में मीठी नाम की एक गरीब लड़की अपने पिता सूरज चंद के साथ रहती थी। दोनों दुर्गा मंदिर के बाहर फूलों की माला बेचा करते थे। अरे हाँ चाचा, बिल्कुल ताजे फूल हैं। अब क्या मैं अपनी माँ के लिए बासी फूल दूंगी आपको? नहीं नहीं, मैं और बाबा हर दिन सुबह सुबह जाते हैं फूलों को तोड़ने। उतनी सुबह तो सूरज भी नहीं जागता।
अच्छा, इतनी सवेरे तुम जाग जाती हो?
हाँ जाग जाती हूँ ना, अगर नहीं जागूंगी तो मेरी माँ के लिए फूल कैसे आएंगे? मीठी के व्यवहार और उसकी दुर्गा माँ की भक्ति की चर्चा हर कोई करता था। मीठी दुर्गा माँ को बहुत मानती थी और जब वो बहुत परेशान होती तो उनके मंदिर जाकर अपना दुख या परेशानी उनसे कहती। उसकी अपनी माँ तो उसके पैदा होने के तुरंत बाद ही गुजर गई थी, इसलिए दुर्गा माँ को ही वो अपनी माँ मानती थी। माँ, तू तो जानती है ना नवरात्रि आ रही है और इस बार मैंने नवरात्रि का व्रत रखने का फैसला किया है। सुन माँ, तू मेरी मदद करना, पूजा में मुझसे कोई भूल चूक हो जाए तो मुझे क्षमा कर देना। करेगी ना? मीठी के बाबा सूरज चंद को ये बिल्कुल पता नहीं था कि मीठी इस बार व्रत रखने वाली है, लेकिन जब उन्हें इस बारे में पता चला तो।
अरे मीठी, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? तू नवरात्रि के व्रत रखने वाली है। अरे कैसे रखेगी तू व्रत?
कैसे रखूंगी मतलब? जैसे सभी रखते हैं बाबा।
कुछ भी खाना नहीं होता है व्रत में, पता है ना?
हाँ पता है, मैं रख लूंगी बाबा। नवरात्रि में भक्तों को माँ के स्वागत का मौका तो मिलता है, लेकिन ये वो समय भी होता है जब काली शक्तियों को भी प्राप्त करने की कोशिश की जाती है। मिथिलापुर के लोग नवरात्रि की तैयारी कर रहे थे और उधर शमशान में हवन कुंड के पास बैठा काली शक्तियों का उपासक त्रिपुटासुर बेहद गुस्से में था।
मेरी लाख कोशिश के बावजूद भी लोग उस दुर्गा की पूजा करना नहीं छोड़ रहे हैं और न ही मुझे ईश्वर मान रहे हैं।
हे काली शक्तियों, मैं कई सालों से तुम्हारी आराधना इसलिए कर रहा हूँ कि तुम मेरे मनोरथ को सिद्ध करो, लेकिन लगता है मेरी आराधना का तुम पर कोई असर नहीं हो रहा है। ठीक है, अगर तुम मंत्रों से प्रसन्न नहीं हो तो मैं तुझे बलि दूँगा। बलि!
ये कहकर उसने सामने रखा कटार निकाला और उसका वार अपनी गर्दन पर कर दिया। अगले ही पल उसका कटा सिर हवन कुंड के ऊपर जा गिरा और त्रिपुटासुर का धड़ वहीं शमशान की भूमि पर तड़पने लगा। तभी अचानक वहाँ एक काला दानव प्रकट हुआ। उस दानव के तीन सर थे, पर आँख एक ही थी, वो भी बीच वाले सिर में।
त्रिपुटासुर, मैं तुम्हारी भक्ति से अत्यंत प्रसन्न हूँ। तुमने अपनी बलि देकर मेरे हृदय को जीत लिया है। ए कटे सिर, मैं तुझे आज्ञा दे रहा हूँ कि तू अभी के अभी त्रिपुटासुर के धड़ पर जाकर लग जा।
त्रिपुटा सिर का कटा सिर उड़ता हुआ आया और उसके धड़ पर जा लगा। त्रिपुटासुर तुरंत उठकर खड़ा हो गया।
काला दानव की जय हो।
त्रिपुटासुर, बोलो क्या इच्छा है तुम्हारी?
मेरी एक ही इच्छा है, भगवान बनने की। मैं भगवान बनना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि लोग मेरी पूजा करें, दुर्गा की नहीं। लेकिन मैं नहीं जानता कि यह कैसे संभव है। बस तुझे भगवान बनाना है।
त्रिपुटासुर, तुम्हें तो पता है ना, इसके पहले भी कई लोगों की यही इच्छा रही है, लेकिन कोई भगवान नहीं बन सका।
इसका मतलब आप में वो शक्ति नहीं है कि मुझे भगवान बना सके।
त्रिपुटासुर, शक्ति तभी सार्थक होती है जब उसका गलत फ़ायदा ना उठाया जाए। लेकिन मैं अपने वरदान से बंधा हुआ हूँ। जाओ, मैं तुम्हें महामारी फैलाने की शक्ति देता हूँ और इससे लोगों को मुक्ति दिलाने की भी शक्ति। जब तुम लोगों को इससे मुक्ति दिलाओगे तो लोग खुद ब खुद तुम्हें भगवान मान लेंगे।
उसके बाद काले दानव ने अपनी आँखें बंद की और कोई मंत्र पढ़ा। थोड़ी देर बाद उसके शरीर से धुआँ निकलने लगा और एक औरत प्रकट हुई जिसका रंग भयानक काला था।
त्रिपुटासुर, यही है महामारी। यह मेरी दासी है, लेकिन आज के बाद यह तुम्हारी दासी है। ये जहाँ रहती है, वहाँ लोगों को भयानक बीमारी होने लगती है। इस बीमारी से लोगों का शरीर गलने लगता है, उसके शरीर में कीड़े पड़ने लगते हैं और फिर एक दिन वो तड़प तड़प कर मर जाता है। जाओ और इसका उपयोग करो और बन जाओ भगवान।
महामारी की शक्ति और त्रिपुटासुर की शैतानी सोच ने मिथिलापुर जैसे हँसते खेलते जगह को शमशान बना दिया था। हर दिन लोगों की मौत, हर घर से आती रोने की आवाज़ से मिथिलापुर के लोग पूरी तरह डर गए थे। लोग प्रार्थना तो कर रहे थे, लेकिन इस महामारी से मुक्ति नहीं मिल रही थी। एक दिन की बात है, त्रिपुटासुर भैंसे पर सवार होकर मिथिलापुर पहुँचा। उसके पीछे महामारी बैठी हुई थी। वो गाँव के बीचों बीच खड़ा हो गया और हँसते हुए लोगों से बोला,
<laughs> मिथिलापुर के लोगों, कैसे लग रही है हर घर से आती चीखों की आवाज़? कैसा लग रहा है घर से चीता को निकलते हुए देखना? जानते हो, इन मौतों के पीछे मेरी ये दासी महामारी का हाथ है। मैं इसे जो बोलता हूँ, वो ये करती है। अगर तुम लोग चाहते हो कि इन मौतों का सिलसिला थम जाए तो मुझे ईश्वर मानना शुरू कर दो, क्योंकि इन मौतों और महामारी से अगर तुम्हें कोई बचा सकता है तो वो मैं हूँ। इसलिए आज से दुर्गा की पूजा छोड़ो और मेरी पूजा शुरू करो। अगर नहीं तो फिर मरने के लिए तैयार हो जाओ।
महामारी का खौफ लोगों में इतना बढ़ गया था कि लोगों ने ना आगे की सोची ना पीछे की। उन्होंने त्रिपुटासुर को भगवान मान लिया।
भगवान त्रिपुटासुर की।
जय हो!
नवरात्रि में जहाँ माता रानी की पूजा होती थी, वहाँ हर घर में त्रिपुटासुर की पूजा और आरती होने लगी। पूरे मिथिलापुर में अगर कोई ऐसा था जो त्रिपुटासुर की पूजा नहीं कर रहा था तो वो थी मीठी। त्रिपुटासुर को जब ये पता लगा तो वो गुस्से में पागल हो गया और महामारी को लेकर दुर्गा मंदिर में जा पहुँचा, जहाँ वो भूखी प्यासी माँ की पूजा कर रही थी। माँ, देखना, क्या हो गया है यहाँ के लोगों को? लोगों ने आपकी आराधना छोड़ दी। कोई मंदिर नहीं आना चाहता माँ। सभी को आपकी शक्ति से ज़्यादा उस त्रिपुटासुर की शक्ति पर विश्वास हो गया है और वो यहाँ का ईश्वर बन बैठा है। लेकिन उसे पता नहीं मेरी माँ की शक्ति कितनी है। उसे नहीं पता है कि किसी की पूजा डर कर नहीं, प्रेम और भक्ति से की जाती है। कोई भी ईश्वर किसी को डराकर नहीं बनता।
चुप कर चुप कर लड़की, तू बहुत बोल रही है। तेरे बाप को मेरे इसी दासी ने खा लिया, अब तू भी नहीं बचेगी। महामारी, जा प्रवेश कर जा इसके शरीर में और गला दे इसे, तड़पा तड़पा कर मार दे इसे।
महामारी भयानक हँसी के साथ मीठी के शरीर में प्रवेश करने वाली थी। तभी मंदिर की दुर्गा की मूरत में हलचल हुई और उनके हाथ से निकलकर एक त्रिशूल उड़ता हुआ महामारी के पेट में जा लगता है। उसके पेट से खून की धार बह निकलती है। त्रिपुटासुर यह देखकर गुस्से में भर जाता है और मीठी की ओर देखकर कहता है।
मुझे मुझे जादू सिखा रही है तू, रुक।
त्रिपुटासुर मीठी को पकड़कर उठा लेता है और उसे ज़मीन पर पटकने वाला होता है। तभी माँ दुर्गा साक्षात रूप में वहाँ प्रकट होती हैं। माँ माँ आप? मैं आ गई हूँ बेटी, तू चिंता मत कर।
<laughs> तू आई है इसे बचाने, तू, तुझे पता नहीं, मैं ईश्वर हूँ यहाँ का, तू नहीं।
त्रिपुटासुर, तूने सारी सीमाएँ लांघ दी हैं। आज इस छोटी सी बच्ची को जो बेचारी नवरात्र कर भूखे प्यासे मेरी आराधना कर रही है, उस पर तू अपनी शक्ति दिखाने आ गया। बहुत ईश्वर बनने का शौक है तुझे, बचा अब खुद को। माता दुर्गा ने उसी समय खड़ग से त्रिपुटासुर की गर्दन काट दी। वो छटपटाकर मर गया।
उसके बाद माता दुर्गा ने अपनी आँखें बंद की और ज़ोर से फूंक मारी। अचानक वहाँ तेज तेज आंधी चलने लगी। आंधी इतनी तेज थी कि लोग अपने घरों से बाहर निकल आए। माँ दुर्गा को देखकर सभी आश्चर्यचकित रह गए। लोगों ने जब त्रिपुटासुर और महामारी को मरे देखा तो दुर्गा माता की जय, दुर्गा माता की जय।
दुर्गा माता की जय, दुर्गा माता की जय।
त्रिपुटासुर का आतंक खत्म हो गया। इस छोटी गरीब बेटी, जिसके पिता भी अब नहीं रहे, उसके विश्वास ने माँ दुर्गा को यहाँ खींच लाया। हम सब तो उस त्रिपुटासुर के डर से माँ की आराधना करना छोड़ दिए थे ना, लेकिन इस बच्ची ने साहस दिखाया। माँ, हमें क्षमा कर दीजिए माँ, जो हम डर कर आपकी शक्ति को आंकने लगे और इस त्रिपुटासुर की शक्ति के आगे नतमस्तक हो गए। हमें क्षमा कर दीजिए, लेकिन हम क्या करते माँ, हमारे अपने मारे जा रहे थे।
उसके बाद माता रानी ने लोगों की ओर मुस्कुराकर देखा और फिर से कुछ मंत्र पढ़कर हवा की ओर इशारा किया। अचानक हवा में एक कलश प्रकट हुआ। वो अमृत कलश था। उससे अमृत की बूंदें ज़मीन पर गिरने लगी और एक एक कर गाँव के मरे लोग जीवित होने लगे। मीठी के पिता भी जीवित हो गए। मीठी ने भागकर उन्हें गले से लगा लिया और ज़ोर से बोली, दुर्गा माता की जय, दुर्गा माता की जय। गरीबी लोगों को अंदर से मार देती है, खासकर बच्चों को। मधु ऐसे ही एक गरीब परिवार की लड़की है। मधु स्कूल तो जाती है लेकिन फटे हुए कपड़ों में। उसके पास नया यूनिफॉर्म खरीदने के पैसे नहीं है। उसके पास लिखने के लिए पेन नहीं है, किताबें भी नहीं है। इस बात को लेकर स्कूल के बाकी बच्चे और टीचर भी उसका मज़ाक उड़ाते हैं। बच्चों, लिखना शुरू करो, मैं सबकी कॉपी चेक करूँगी। सभी बच्चों ने कॉपी निकालकर लिखना शुरू कर दिया। मधु ने फटी हुई कॉपी तो निकाली, लेकिन उसके पास पेन नहीं था। उसने बाकी बच्चों से पेन मांगना शुरू किया। राजू, तेरे पास एक्स्ट्रा पेन है क्या?
हाँ है, लेकिन मैं तुझे नहीं दूँगा।
क्यों राजू?
तू गरीब है, तेरे पास पेन नहीं है, तू मेरा पेन लेकर भाग जाएगी।
ये सुनकर मधु को रोना आ गया। तभी टीचर ने कहा, क्या बात है राजू, तुम खुसुर फुसुर क्यों कर रहे हो?
मधु मुझसे पेन मांग रही है मैडम, उसके पास पेन भी नहीं है।
क्या मधु, कुछ भी नहीं है तो स्कूल क्यों आती हो? बाहर बाकी गरीब बच्चों की तरह बकरियाँ चराओ। नहीं मैडम, मुझे पढ़ लिख कर कुछ बनना है। ये सुनकर सभी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। <laughs> पढ़ने के लिए किताब खरीदनी पड़ती है, वो भी हमारे ही स्कूल से।
हाँ, मधु के पास तो किताबें भी नहीं है। <laughs>
मधु गरीब है, उसका बाप निकम्मा है। <laughs> टीचर ने मधु को क्लास के बाहर कान पकड़कर मुर्गा बना दिया। मधु की आँखों से आँसू टपकने लगे। ज़मीन पर आँसू गिरते गिरते वो जगह भीग गई और मधु मनी मन दुर्गा माँ को याद करने लगी। दुर्गा माँ, मैं क्या करूँ दुर्गा माँ? स्कूल आती हूँ, इसीलिए मेरी बस्ती के बच्चे मुझसे दोस्ती नहीं करते और गरीब हूँ इसलिए स्कूल के बच्चे मेरा मज़ाक उड़ाते हैं। मैं कहाँ जाऊँ दुर्गा माँ, कहाँ जाऊँ? मेरी मदद कीजिए।
मधु का दुख देखकर स्वर्ग में बैठी हुई दुर्गा माँ का दिल भी भर आया। नवरात्रि आने वाली थी और धरती लोक में चारों तरफ़ अमीर लोग नवरात्रि के लिए बहुत कुछ खरीद रहे थे। लेकिन मधु के परिवार के पास सूखी रोटी के अलावा कुछ नहीं था। लेकिन मधु दुर्गा माँ की सच्ची भक्त थी। उसने कभी खुद के लिए दुर्गा माँ से कुछ नहीं मांगा था। दुनिया के अमीर लोग मुझसे बस अपने लिए धन दौलत की मांग करते हैं, लेकिन इतनी सी बच्ची कितनी मेहनत कर रही है। मैं इसकी मदद नहीं करूँगी तो कौन करेगा? स्कूल खत्म होने के बाद सभी बच्चे अपने अपने घर चले गए। मधु पूरा दिन मुर्गा बनने के बाद गाँव के ही एक तालाब के पास जाकर बैठी रही और रोने लगी। क्या करूँगी मैं स्कूल जाकर? स्कूल में शिक्षा नहीं, सिर्फ़ व्यापार चल रहा है। स्कूल से ही हर साल नया यूनिफॉर्म खरीदना होगा। स्कूल से ही किताबें खरीदनी पड़ेगी और स्कूल से ही फ़ीस अलग से देनी होगी। मेरे बापू के पास इतना पैसा नहीं है। इससे अच्छा मैं गाय और बकरी ही चराती हूँ। कुछ पैसे आ जाएँगे। मधु अपने ही ख्यालों में खोई हुई थी, तभी उसके कंधे पर किसी ने हाथ रखा। उसने मुड़कर देखा नौ लड़कियाँ वहाँ खड़ी हैं। सभी की उम्र मधु की उम्र के बराबर ही है। अरे, कौन हो तुम लोग? मैंने तो तुम लोगों को यहाँ कभी नहीं देखा। मेरा नाम शैली है। हम सब यहाँ नए हैं। हम तुम्हारे स्कूल में भर्ती हुए हैं, इसीलिए सोचा क्यों ना तुमसे दोस्ती की जाए। मेरे स्कूल में? अरे वाह, मेरा नाम मधु है ना? मैं जानती हूँ। आज से हम दोस्त हैं। तुम लोग कब से स्कूल जाओगे? कल से। कल नवरात्रि का पहला दिन है ना? शुभ दिन है। कल हम सब एक साथ स्कूल जाएँगे। मधु बहुत खुश हुई। आखिरकार किसी ने उससे अच्छे से बात की। अगले दिन मधु नौ लड़कियों से इसी जगह पर मिली और फिर सभी एक साथ स्कूल चली गई। स्कूल में मधु के साथ बाकी लड़कियों को देखकर बाकी बच्चे आपस में खुसुर फुसुर करने लगे।
अरे, ये किन लोगों को लेकर आई है? इतनी सारी लड़कियाँ एक साथ आज कहाँ से आ गईं? लगता है इसी की बस्ती की लड़कियाँ हैं। <laughs>
तभी टीचर वहाँ आ गई। बच्चों, ये नौ लड़कियाँ आज से इसी क्लास में बैठेंगी। इन लोगों ने कल ही स्कूल में एडमिशन लिया है और पूरे साल का पेमेंट एक साथ कर दिया है। <laughs>
अरे वाह, इसका मतलब ये सब अमीर है। हेलो, क्या तुम लोग मुझसे दोस्ती करोगे? मैं इस क्लास का सबसे अमीर लड़का हूँ।
तो क्या हुआ? हो तो बिल्कुल लप्पू से। ये सुनकर क्लास के सारे बच्चे हंसने लगे। <laughs> शैली, तुम तो कमाल की हो। <laughs>
तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ऐसे बात करने की? मेरे पापा को जानते नहीं हो तुम।
क्यों? तुम्हारे पापा कोई प्रधानमंत्री हैं क्या, जो जानना ही होगा? क्लास के सारे बच्चे फिर से हंस पड़े। राजू गुस्से से लाल हो गया, लेकिन और कुछ कहने की उसे हिम्मत नहीं हुई। वो चुप हो गया। टीचर भी पढ़ाने लगी। लंच के वक्त मधु ने खाना निकाला। एक सूखी रोटी और नमक, ये देखकर राजू उसका मज़ाक उड़ाने लगा।
ये क्या लाई है मधु? सूखी रोटी कौन खाता है? तेरे घर में खाना नहीं है क्या?
सूखी रोटी? कहाँ है सूखी रोटी?
वो रही मधु की टिफ़िन बॉक्स में।
कहाँ? वहाँ तो हलवा छोले और पूरी है।
हलवा पूरी?
सभी ने देखा मधु के टिफ़िन बॉक्स में हलवा छोले और पूरी है। ये देखकर मधु भी हैरान रह गई। अरे ये क्या? ये कैसे हो गया? मैं तो सूखी रोटी ही लाई थी। मेहनत की सूखी रोटी हलवा पूरी से कम है क्या? सच कहा तुमने शैली। चलो हम सभी एक साथ खाना खाते हैं। मधु के साथ नौ लड़कियाँ खाना खाने लगी। राजू मधु पर गुस्सा था। उसने प्रिंसिपल के पास जाकर शिकायत कर दी।
सर, मधु ने फ़ीस नहीं भरी, लेकिन क्लास में बैठकर हलवा पूरी खा रही है। अच्छा रुक जाओ, मैं उसे मज़ा चखाता हूँ।
खाना खाने के बाद मधु बैठी ही थी कि तभी प्रिंसिपल सर आ गए।
मधु, तुमने दो महीने से फ़ीस नहीं भरी, ये मज़ाक सोच कर रखा है क्या?
मेरे पापा बहुत गरीब हैं सर, मैं कुछ ही दिनों के अंदर भर दूँगी।
गरीब है, इसलिए हलवा पूरी खा रही हो तुम? मुझे क्या बेवकूफ़ समझा है? मार मार के मैं तुम्हारी हड्डी पसली एक कर दूँगा।
ये बोलकर प्रिंसिपल सर मधु को मारने के लिए आगे बढ़े। राजू और क्लास टीचर खड़े होकर हंसने लगे। शैली ने ये देखा तो चिल्लाकर कहा, खबरदार प्रिंसिपल, जो मधु पर हाथ उठाया। प्रिंसिपल सर घबराकर रुक गए।
क्या इतनी सी बच्ची होकर मुझे धमका रही हो? मुझे पहचानती नहीं हो तुम, मैं तो तुम लोगों को भी मारूँगा।
लेकिन तभी चमत्कार हुआ। नौ लड़कियाँ दुर्गा माँ के नौ अवतारों में बदल गईं। शैली देवी शैलपुत्री में बदल गई। माँ माँ, आप सभी आए हैं मेरे सामने। क्या ये मैं ठीक देख रही हूँ? ठीक ही देख रही हूँ मधु, मैं असुरों का विनाश करती हूँ, इसीलिए हम नौ देवियाँ आए हैं यहाँ। ये सारे लोग अलंकार के अहंकार में अंधे हो गए हैं, इन्हें उचित शिक्षा देनी होगी।
मुझे माफ़ कर दीजिए माते, मुझे माफ़ कर दीजिए।
मुझसे भी गलती हो गई।
मैं और कभी पैसों का घमंड नहीं करूँगा और मधु को परेशान भी नहीं करूँगा।
ठीक है, मैं तुम लोगों को आखिरी मौका देती हूँ। अब से इस विद्यालय में किसी भी गरीब बच्चे से पैसा नहीं लिया जाएगा और मधु, अब से तुम्हारा परिवार गरीब नहीं रहेगा। तथास्तु। नौ देवियाँ अदृश्य हो गईं। मधु के घर में बहुत सारे पैसे और धन दौलत आ गए। वो लोग अमीर हो गए। प्रिंसिपल सर ने आगे से किसी भी गरीब बच्चों से फ़ीस नहीं लिया। मधु की बस्ती के सारे बच्चे स्कूल में भर्ती हुए और पढ़ाई करने लगे। क्लास टीचर भी मन लगाकर पढ़ाने लगी और राजू मधु का दोस्त बन गया। इसी तरह मधु की ज़िंदगी बदल गई और वो खुशी खुशी रहने लगी।